बहुत बात स्थानीय निकाय चुनाव की नहीं है तो बड़ा छोटा मुद्दा है। बात उसके संदेशों की है। बात इस संदेश की है कि एक कोर्ट कह रहा है कि बिना पिछड़ों को आरक्षण दिए चुनाव करा दीजिए। उत्तर प्रदेश में चुनाव में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती घोटाले में पिछड़ों का एक बड़ा वर्ग नाराज़ था कि उसको रिजर्वेशन नहीं मिला। पिछड़ी राजनीति सिर्फ़ उत्तर प्रदेश में नहीं, देश भर में बड़ा महत्व रखती है। मोदी जी ने इसीलिए अपनी जाति को शामिल भी कराया गुजरात में और कहा भी कि मैं पिछड़ी जाति से आता हूँ। आपको क्या लग रहा है ये प्री प्लान था? लोग कहते हैं दिल्ली और उत्तर प्रदेश में बढ़िया संबंध रिश्ते नहीं चल रहे हैं। क्या ये प्लान था? एक वर्ग ऐसा मान रहा है कि ये प्लान था। अब अगर पिछड़े भड़के तो 2024 से बीजेपी को सत्ता पाना मुश्किल नहीं, असंभव हो जाएगा। ये चूक थी, गलती थी, साजिश थी, प्लान था, भविष्य क्या होगा? अशोक जी, क्या लगता है आपको?
देखिए, मैं इसको दिल्ली और लखनऊ की राजनीति से ज़्यादा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की सोच है और बीजेपी की एंटी रिजर्वेशन जो सोच है ओरिजिनल, क्योंकि जब चुनाव के टाइम पे आपको ये बोल नहीं सकते कि हम रिजर्वेशन के खिलाफ है, तो लगातार आप गरीबों की उत्थान की बात करते हैं, लेकिन जो आप बोलते हैं वो क्रियान्वयन में दिखाई नहीं देता। महाराष्ट्र का मसला ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट से रिजेक्ट हो चुका था। महाराष्ट्र में ओबीसी को लेके करीब करीब एक साल तक पेंडिंग पड़े थे चुनाव, अल्टीमेटली बिना ओबीसी के रिजर्वेशन के उनको चुनाव करने पड़े। जब महाराष्ट्र में ये बात हुई तो कम से कम जो चलो नेताओं के पास समय नहीं होगा, लेकिन जो बड़े-बड़े वकील होते हैं, जो करोड़ों रुपए की फीस लेके सरकार का पक्ष रखते हैं, या जो अटॉर्नी जनरल होते हैं आपके राज्य के, उनका कम से कम इतना दायित्व हो रहा था कि वो सर्वोच्च न्यायालय क्या बिहेव कर रहा है, क्या मांग रहा है, क्योंकि कोई भी न्यायालय रिजर्वेशन के लिए मना नहीं कर रहा है। ये बार-बार ऐसा टोका जाता है कि न्यायालय न्यायपालिका पे ढोलने का प्रयास करते हैं। न्यायपालिका ने कतई नहीं कहा कि हम ओबीसी को रिजर्वेशन नहीं देना चाहते या ओबीसी का हक नहीं है रिजर्वेशन पाने का। न्यायपालिका प्रोसेस पे उंगली उठा रही है। आज आपके पास डेटा नहीं है। महाराष्ट्र की सरकार जो महाविकास आघाड़ी की सरकार थी वो लगातार बोल रही थी कि हमको डेटा चाहिए, डेटा चाहिए, नहीं डेटा दिया गया, क्योंकि जो लेटेस्ट जनगणना हुई थी वो बाकायदा जातिगत आधार पे हुई थी, लेकिन उसका डेटा सरकार दबा के बैठी हुई, वो अभी तक पब्लिक नहीं किया। जब तक आपके पास डेटा ही नहीं होगा, जब तक आपके पास पता ही नहीं एक्चुअली ओरिजिनल स्थिति क्या है, तो रिजर्वेशन कैसा दिया जाएगा। बार बार प्रोसेस पर सवाल उठाते हैं। और आजकल ये सरकारों की, खासकर 2014 के बाद एक सरकार की एक नियत हो गई है कि जो चीज वो नहीं करना चाहती वो सर्वोच्च न्यायालय से या न्यायालय न्यायपालिका के यहाँ से रिजल्ट करवाती है, और वो रिजल्ट करवाने के लिए केस ऐसा पेश हो जाता है। आज यदि आप न्यायालय का पूरा ये पढ़े तो उसमें बार-बार न्यायालय प्रक्रिया फॉलो करने की बात करता है, और वो प्रक्रिया फॉलो करने के बाद जो तीन स्टेप की बात कर रही है उसको समय लगेगा, और यदि उसको दो साल का समय लगेगा, तीन साल का समय लगेगा, तो तीन साल तक चुनाव रोके नहीं जा सकते।
क्योंकि कहीं ना कहीं उस, उन लोगों पे भी अन्याय है जिनके कोई वही रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है। सरकार के लोग बैठे हुए, अधिकारी बैठे हुए, वही आपकी नगर निगम की खत्म हो गई सीमा तो उसके बाद भी लोग वहाँ पे अधिकारी काम कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार ने ये पक्ष ही ऐसा प्रेजेंट किया कि सुशील जी सही कह रहे थे कि वो पहले दिन से लग रहा था ये तो रिजेक्ट होके आना है वहाँ से। अब बोलेंगे भैया कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाएगा, आप सर्वोच्च न्यायालय किस बेस पे जाओगे? क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय के एक रूलिंग को ही बेस मानकर सर, हाई कोर्ट ने डिसीजन लिया है। क्या सर्वोच्च न्यायालय इसको बड़े बेंच पर रेफर करेगा? और जब बड़े बेंच पर रेफर करेगा तो फिर वो टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो कुल मिला के चुनाव तो होंगे। ये जितने भी लोग कहते हैं कि हम रास्ते पे उतर के ये करेंगे वो करेंगे, ये सब कहने की बातें हैं। जब चुनाव प्रक्रिया शुरू हो जाती है और जब लगते है कि चुनाव हो ही रहे हैं तो सब चुनाव में लाइन लगा के आ जाते हैं। लेकिन सभी राजनीतिक दल यदि चाहते हैं कि भाई जातिगत जनगणना हो, आपके पास एक डाटा हो, बगैर डाटा का कोई रिजर्वेशन, बगैर आपके पास डाटा का बेस हो, उस बेस पे ही रिजर्वेशन का कोई फॉर्मूला निकाला जा सकता है, नहीं तो नहीं निकाला जा सकता। तो आज डाटा नहीं है, मुख्य ये है। आज यूपी सरकार ने करना चाहिए था, अपने लेवल पे करना चाहिए था। जैसा बिहार सरकार ने कहा कि हम खुद ही अपनी जनगणना करेंगे, भाई हम हमारे यहाँ जातिगत देखेंगे क्या है क्या नहीं है, आपको कर लेना चाहिए था। अभी भी आप कर सकते हैं। आप चुनाव करवा लोगे, उसके बाद अगले चुनाव तक 2021 तक बात ऐसी चलती रहेगी 2024 तक कि आप ओबीसी के लिए करेंगे, सर्वोच्च न्यायालय जाएँगे और ये करेंगे वो करेंगे। न्यायालयीन प्रक्रिया में चीजें खींच रहे हैं क्योंकि आप आरक्षण देना ही नहीं चाहते, आपकी नीयत ही नहीं। जो चीज आपको करनी होती है उसके अध्यादेश भी हो जाते हैं, वो केंद्र से कानून भी पास हो जाते हैं और उसको इंप्लीमेंट भी होता है। लेकिन जो नहीं करनी होती वो न्यायालय से आप बाकायदा बड़े प्यार से मना करवाते हो। अभी आम आदमी की पार्टी के प्रवक्ता निकल गए क्योंकि वो बड़े जोरों शोरों से हमलावर थे। लेकिन मैं भी उनको पूछना चाहता हूं, क्या पंजाब में उन्होंने ओबीसी को रिजर्वेशन दे दिया है? पंजाब में तो उनकी सरकार है, पूरा प्रयास करें, सारी प्रक्रिया फॉलो करें। क्या प्रक्रिया वहाँ चालू हो गई है फॉलो करने की बात? या क्या पंजाब में ओबीसी को रिजर्वेशन मिलेगा नगर निकाय, नगर निगम, निगर निकाय के चुनाव में? ऐसे कई सवाल है, क्योंकि जो यहाँ विरोधी है, जहाँ सत्ता पक्ष में वहाँ वो चुपचाप बैठते हैं। ये सत्ता की चेहरी ऐसी है संजय जी, जहाँ बैठने के बाद आदमी सब कुछ भूल जाता है कि वो क्या था, वो किसके लिए लड़ रहा था। फिर उसको सत्ता बचानी होती है और फिर वही एक सत्ता का जो दुर्गुण उसके साथ उसके सर पे मर जाता है, फिर वो सत्ताधीश हो जाता है। फिर कांग्रेस सत्ता में रहे, सपा समाजवादी पार्टी सत्ता में रहे, बीजेपी सत्ता में रहे या आम आदमी पार्टी सत्ता में रहे, आम आदमी को कोई फर्क नहीं पड़ता।
ये बार बार दिखाई दे रहा है। इसीलिए जो लोग जहाँ सत्ता में हैं, क्या उन्होंने वो प्रोसेस किया? कम से कम महाराष्ट्र के सुप्रीम कोर्ट के निकाल के बाद, अभी हाई कोर्ट का यूपी के निकाल के बाद जहाँ जहाँ जिन जिन राज्यों में जो लोग देना चाहते रिजर्वेशन, क्या वो उस प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं? क्यों कोर्ट बार बार प्रोसेस पे ही उंगली उठा रहा है? क्यों ये लोग नहीं समझ रहे कि ये प्रोसेस फॉलो करके यदि हम करें तो हमको रिजर्वेशन मिल सकता है? लेकिन इनकी नियत ही नहीं है देने की, ये देना ही नहीं चाहते। सारा मूल मुद्दा यहाँ पे है।
अशोक जी, मैं ये समझना चाहता हूँ आपसे, चूँकि आप पूरा देश घूमते हैं और सब तमाम नेताओं से आप बात करते हैं, आपको रिजर्वेशन हो नहीं मिले, अब चुनाव में आप ऐसे आयोग बनाएँ फिर चुनाव हो, क्या संदेशा पिछड़े वर्ग में चला गया? बैकवर्ड में वैसे चला गया, सरकार खेल कर रही है और चला गया, तो 2024 तक क्या क्या होगा फिर इसके बाद?
बिल्कुल सवाल यह है कि बैकवर्ड में संदेशा चला गया, बैकवर्ड ये बहुत दिनों से जानता है कि उनके साथ खेल हो रहा है, लेकिन फिर वो साथ किसका दे? सामने आता कौन है? सांपनाथ और नागनाथ में से एक को चुनना है, तो नागनाथ भी सांपनाथ बन के आता है तो उसको ही दूध पिला देता है, दूध पीने के बाद वो फिर नागनाथ बन जाता है। क्या गुजरात के चुनाव में हमने नहीं देखा? क्या गुजरात के चुनाव में इकट्ठा आदिवासियों में बीजेपी को समर्थन नहीं मिला आदिवासी बेल्ट में? क्या गुजरात चुनाव में हमने नहीं देखा कि आदिवासी बेल्ट में जो बीजेपी को अभूतपूर्व समर्थन मिला, वहाँ वोटों का बंटवारा हुआ है विपक्ष का? ये हमने नहीं देखा। एक सौ छप्पन का जो अभूतपूर्व आंकड़ा पार किया है बीजेपी ने, उसमें विपक्ष के वोट बंटने का कितना कारण है ये सामने नहीं आया। तो क्या करेगा वहाँ का आदिवासी? उसकी किस्मत में ही फूटी है। यदि वो किसी और को भी वोट देता है तो भी बीजेपी सत्ता में आती है, किसी और को भी वोट देता है तो भी बीजेपी सत्ता में आती है, तो फिर बीजेपी को वोट देके बीजेपी को सत्ता में लाता है, कम से कम दुश्मनी तो नहीं होगी। मात्र गरीबों के लिए या किसानों को, किसानों को, एक किसान नेता हमारे साथ है सुनीलम जी, पूछे क्या किसानों को मालूम नहीं इस देश के क्या स्थिति है? हर किसान समझता है, फिर भी भाई चुनाव में किसान क्यों बीजेपी को मत देता है? क्योंकि किसान यदि किसी के पीछे खड़ा है तो वो डिवाइड हो जाता है। पंजाब में किसान भी चुनाव लड़ लिए, बताओ। तो ये बीजेपी को पता है कि समझने के बाद भी उत्तर प्रदेश में मुसलमानों को मालूम नहीं कि क्यों बीजेपी उनका कभी भला नहीं करेगी, बुलडोजर चलना ही चलना है, फिर भी ओवैसी के पीछे चले गए, आठ दस सीटें शहीद करवा गए। पता है, मतदाताओं को पता है, विपक्ष को एकजुट होना होगा, विपक्ष को अपनी रणनीति तय करनी होगी कि मत प्रतिशत ना बटे। नरेंद्र मोदी जी के पास 300 से ज्यादा है सीटें, लेकिन मत प्रतिशत 35-36 है।
पैंसठ प्रतिशत विरोध में है, लेकिन प्रतिशत मतदान का मत, मतलब नहीं है, क्योंकि सीट कन्वर्टिबिलिटी वैसी नहीं होती। इसके लिए मैसेज तो लगातार जा रहे हैं, आज थोड़ी जा रहे हैं मैसेज। गुजरात में घोड़ी पे नहीं बैठने देते, दलितों को पीटा जाता है, पुलिस प्रोटेक्शन में बारात निकलती है, तो गुजरात के लोगों को मालूम नहीं क्या हो रहा है उनके साथ। मोरबी के लोगों ने देखा नहीं 135 लोग कैसे बह गए, नदी में मर गए। मातम मना 135 घरों में आज भी रोटी नहीं दिया जल रहा है रोज, फिर भी वहां बीजेपी क्यों जीतती है? मैसेज वहां पे भी गया था। सिर्फ आपका रिसीवर ठीक होने से काम नहीं होगा। आपके सिग्नल तो आ गए, फोन में बैटरी चार्ज नहीं तो क्या करेगा, आएगा नहीं कुछ। सिग्नल तो आ गए, हर एक के पास सिग्नल पहुंच गया है। संजय जी, बात मैं इतनी कह पाऊं, कह रहा हूं बार बार, हाई कोर्ट ने रिजर्वेशन के खिलाफ टिप्पणी नहीं की। हाई कोर्ट ने कहा प्रोसेस नहीं फॉलो किया। ये प्रोसेस फॉलो करने में समय लगेगा। एक दिन अध्यादेश करके आप नगर वो कमीशन तो गठित कर दोगे, लेकिन उसको फाइंडिंग करनी होगी, उसको सर्वे करना होगा, उसको डाटा इकट्ठा करना होगा। यदि ये एक डेढ़ साल का काम है तो ये डेढ़ साल के डेढ़ एक साल का काम है, तो एक साल बिना चुनाव के ये कारपोरेशन रहेंगे क्या?
एक साल।
एक साल तक वहां सिर्फ कमिश्नर कमिश्नर ही काम करेंगे क्या?
हाँ, बड़ा बड़ा
सवाल ये है। आपको यदि राजनीति देखनी है तो वो कहेंगे कि आप पहले अभी चुनाव करवा लीजिए, सर्वोच्च न्यायालय भी कहेगा चुनाव करवा लीजिए और प्रोसेस शुरू कर दीजिए। जब आपका प्रोसेस क्लियर हो जाएगा अगले चुनाव के लिए आप रिजर्वेशन अनाउंस कर दीजिए, मना कौन कर रहा है?
हम्म।
लेकिन आपने जानबूझ के बिना प्रक्रिया फॉलो करे जब आप जाते हो, ये जानते हुए कि सर्वोच्च उच्च न्यायालय आपको मना करेगा। ये डिसीजन उच्च न्यायालय से करवाने के लिए ही आपने ये फॉलो किया, ये अधिकारियों की गलती नहीं है।
अशोक जी हमारे उत्तर प्रदेश में
ये प्री प्लान्ड साजिश, एक साजिश के तहत जाता है। जहां आपको करवाना है वहां करवा लेते हो, जहां नहीं करवाना है वहां नहीं करवाते हो। जहां प्रोसेस फॉलो करना है मध्य प्रदेश में तो प्रोसेस फॉलो हो गया, डाटा भी सबमिट हो गया और परमिशन भी मिल गई।
ठीक बात।
यहां डाटा, अब सर्वोच्च न्यायालय क्या कहेगा? सर्वोच्च न्यायालय ये थोड़ी कहेगा कि नहीं अभी तो चुनाव कर लो रिजर्वेशन के साथ और इसके बाद हम तय करेंगे रिजर्वेशन सीट है तो ठीक है, नहीं तो फिर उसको हम जनरल माना जाएंगे या ये काउंटरफिट करेंगे इलेक्शन। ऐसा नहीं होता।
ठीक बात है।
परिसीमन की बात हो या कोई भी बात हो, परिसीमन का मामला पड़ा हुआ है कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में तो अड़ा हुआ है ना जम्मू कश्मीर का चुनाव। जिस दिन परिसीमन का, यदि ऐसा तो नहीं कह रही कोर्ट अभी तो चुनाव कर लो, परि, तुम्हारे हिसाब से बाद में परिसीमन का हम तय करेंगे, नहीं तो फिर अपन काउंटरफिट करेंगे। जब तक सर्वोच्च न्यायालय से नतीजे नहीं आएंगे परिसीमन को लेके, तब तक जम्मू कश्मीर में चुनाव नहीं होंगे।
नहीं होंगे, हाँ।
इसीलिए मैंने कहा कि इतना इजी नहीं है कि सरकार स्टे ले आएगी और चुनाव करवा देगी ना।
नहीं नहीं चुनाव नहीं होंगे।
मैंने वही तो कहा।
अशोक जी चुनाव नहीं होंगे, उन्हें हमारे यहाँ
और यदि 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 सर्वोच्च न्यायालय क्या कहेगा, स्टे किस बात का, चुनाव करवाने के लिए स्टे नहीं देगा।
नहीं स्टे नहीं देगा।
सर्वोच्च न्यायालय ने यदि कहा कि आप अपना प्रोसेस फॉलो करो, सबमिट करो, उनने कहेगा सर इसको समय चाहिए, तो बोलेगा अभी चुनाव करवा लो। जब बिना तैयारी से आप आ जाते हो, आप कहीं पे भी शादी, आप चले जाओगे किसी के घर चाय पीने और बोलोगे अभी शादी कर लो, लड़की पसंद आ गई हमको, वो बोलेगा भाई साहब जरा दस मिनट का तो टाइम दे दीजिए।
सही बात।
नहीं नहीं अभी शादी कर लो, हमारे पास टाइम नहीं है, लड़का अमेरिका जा रहा है, तो बोले भेज दो अमेरिका, हम लड़की नहीं दे सकते ऐसे बिना चाय पीने आ गए और लड़की लेके जा रहे हो। तो ये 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 आप देखिए आप क्या होता है सर्वोच्च न्यायालय में, देख लीजिए, आप भी हमें, आप भी यही है।
ये उदाहरण बढ़िया, ये उदाहरण उदाहरण बढ़िया। ठीक बात। हाँ, बिल्कुल सही बात है हमारी।
अशोक जी एक बात मैं कहना चाहूँगा संजय जी, उत्तर प्रदेश में ऐसा पहले भी सालों तक रहा है कि अफसरों के हाथ में ही नगर पालिकाएँ, नगर निगम रही है और अफसर तो यूपी में अब चाहते भी यही हैं कि चेयरमैन ना बने, इन्हीं की डकैती चलती रहे, जो अफसरों की चल रही है वो कंटिन्यू चले।
एग्जैक्टली नहीं नहीं ये ये नहीं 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 ये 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 पॉलिटिकल सिस्टम को भी मतलब ये बीजेपी को भी सूट होता है। ये गाजर टांग के बिठा दे, नहीं तो ये यदि नगर निगम के चुनाव में कुछ विपरीत परिणाम आए तो लोकसभा में कुछ अलग उसका इंडिकेशन जाता है।
हाँ। नहीं, उत्तर
ठीक बात।
वो तो अपने हिसाब से काम करेंगे।
प्रदेश में अशोक जी उत्तर प्रदेश में।
ये तो बाकी राजनीतिक दलों को, बाकी बाकी राजनीतिक दल को देखना है कि ये प्रोसेस पार करने में यदि सात आठ साल निकलते हैं तो सात आठ साल तक तुम्हारी एक एक जो ग्राउंड की फौज होती है तैयार, जो फुट सोल्जर होते हैं पार्टी के, वो ग्राम पंचायत चुनाव, नगर पालिका चुनाव, नगर निगम के चुनाव, यहाँ से उठ के आता है ऊपर, वो पूरी फौज मर जाएगी आपकी।